नमस्कार कसान भाईयों चलिए जानते हैं आज जाने की 31 माई को क्या रहे राजिस्तान की कुछ बड़ी मंडियों में फसलों फिदाम चलिए शुरू करते हैं कुकडी की मंडी में आज टामाटर के बहुते 600 रुपे और गौर के थे 2300 रुपे सुजानगर की मंडी में टामाटर के बहुते 1400 रुपे और प्यास के थे 800 रुपे भादरा की मंडी में लैसुन के बहुते 8000 रुपे प्यास के बहुते 1500 रुपे टामाटर के बहुते 1000 रुपे और गेहुं के बहुते 1812 रुपे हनुमानगड की मंडी में लैसुन के भाव थे 4,000 रुपए, टामाटर के थे 600 रुपए और प्यास के थे 1400 रुपए रावतसर की मंडी में टामाटर के भाव थे 700 रुपए और प्यास के थे 1500 रुपए बांदीकुई की मंडी में जोके भाव थे 1675 रुपे, चने के भाव थे 4923 रुपे, सरसो के भाव थे 6680 रुपे, गेहों के भाव थे 1825 रुपे, और बाजरा यहां था 1258 रुपे लाल सोत की मंडी में ग्वार बिका 3725 रुपे, बाजरा बिका 1280 रुपे, चना बिका 3938 रुपे, सरसों यहां बिकी 6900 रुपे, और गेहू यहां बिका 1851 रुपे भिलाडा की मंडी में गेहूं बिका 2750 रुपे, 200 रुपे, सोफ यहां बिकी 12,500 रुपे जाए 1200 रुपे, लेसुन बिका 9,000 रुपे, 300 रुपे पाली की मंडी में लेसुन बिका 950 रुपे, प्यास बिकी 1350 रुपे सीकर की मंडी में श्री विजेनगर की मंडी में चना विका 5145 रुपए और गेहों विका 949 रुपए राधसावन की मंडी में टमाटर विका 1000 रुपए जनिया विका 1700 रुपए गोहर विकी 2300 रुपए प्याज विकी 1500 रुपए और टमाटर विके 400 रुपए किसान भाईयों आज के लिए बस इतना ही आज दीजी अजाज़त कल फिर मिलेंगे धन्यवाद